Hi friends, globe of birds में आपका बहुत बहुत स्वागत। तो दोस्तों, इस वीडियो में मैं आपको एक ऐसे शख्स के बारे में बताऊंगा जो बर्ड्स लवर में बहुत ही लोकप्रिय है। इनका नाम है dipankar dinda, लेकिन इनको लोग parrot dipankar के नाम से ही जानते हैं क्योंकि dipankar dinda एक बहुत ही बड़े बर्ड लवर हैं और उनके पास अलग अलग प्रजाति के बहुत सारे पैरट्स हैं। और इनका एक यूट्यूब चैनल है जिसका नाम है parrot dipankar, इसीलिए लोग इन्हें parrot dipankar नाम से ही जानते हैं। इस यूट्यूब चैनल पर dipankar dinda parrot related अलग अलग वीडियो अपलोड करते हैं। अपनी वीडियो में वो parrot रिलेटेड अलग अलग इन्फॉर्मेशन बताते हैं जो कि बहुत ही इंटरेस्टिंग होती है। parrot dipankar YouTube channel के आज छः लाख से भी ज़्यादा सब्सक्राइबर हैं और ये सब्सक्राइबर दिन ब दिन बढ़ते ही रहते हैं। parrot dipankar इसके अलावा चैरिटी वर्क भी बहुत करते हैं और आज parrot dipankar parrot lover में बहुत ही ज़्यादा फेमस हो चुके हैं। बहुत लोग उनके बर्ड फार्म को विजिट करते हैं। लेकिन हर सक्सेसफुल आदमी के पीछे एक डिफ़िकल्ट जर्नी होती है। parrot dipankar की भी एक इंस्पायरिंग कहानी है जो उन्होंने खुद एक वीडियो में बताई थी। तो मैं आपको वही स्टोरी आज इस वीडियो में बताने वाला हूँ। तो आगे बढ़ने से पहले अगर आप मेरे चैनल पर नए हो तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और साथ ही साथ बेल आइकन को भी प्रेस करें ताकि जब भी मैं बर्ड्स रिलेटेड कोई वीडियो अपलोड करूँगा तो उसके नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिल जाएगी। पश्चिम बंगाल में रहने वाले parrot dipankar को बचपन से ही बर्ड्स का बहुत शौक था। थोड़ा बड़ा होने के बाद parrot dipankar बर्ड्स में ही ज़्यादा टाइम और पैसा लगाने लगे। ये बात उनके घर वालों को पसंद नहीं थी। parrot dipankar के घर वालों का कहना था कि बर्ड्स पर पच्चीस बीस हज़ार रुपये फजूल खर्च करने से कुछ दूसरा काम करो। उन दिनों में parrot dipankar के फैमिली की कंडीशन भी उतनी अच्छी नहीं थी। तभी भी parrot dipankar अपने बर्ड के शौक को छोड़ नहीं सके। कुछ दिनों बाद parrot dipankar की शादी हुई। तब parrot dipankar के पिता ने कहा, अब तो तुम्हारी शादी भी हो गई है, अब तो इन बर्ड्स के शौक को छोड़ दो, बिजनेस संभालो, पैसा कमाओ, पैसे नहीं कमाओगे तो जियोगे कैसे। तभी parrot dipankar ने कहा कि बर्ड्स के शौक को छोड़ना मेरे लिए पॉसिबल नहीं है। तभी उनके पिता गुस्सा हो गए थे और parrot dipankar को कहते थे कि अगर दम है तो खुद के पैरों पर खड़ा होकर दिखाओ, कुछ करके दिखाओ, बाप के घर में रहकर खाना खा रहे हो। ये बात parrot dipankar के दिल पर लग गई और उन्होंने अपने वाइफ और तीन महीने के अपने बच्ची को लेकर घर छोड़ दिया। घर छोड़ने की ये बात parrot dipankar के पिता को पसंद नहीं आई और उन्होंने parrot dipankar को वापस घर बुलाया नहीं। parrot dipankar ने जब घर छोड़ा तब उनके पास एक रुपया नहीं था। तब उन्होंने अपने और अपने वाइफ के पास का गोल्ड गिरवी रख के कुछ पैसे जमा लिए।
parrot dipankar ने लॉ कंप्लीट किया था, तब वो कोर्ट के काम के लिए जाने लगे, लेकिन उस काम में उनका दिल नहीं लग रहा था। parrot dipankar को इलेक्ट्रॉनिक कंप्यूटर वगैरह में भी इंटरेस्ट था। तभी parrot dipankar के दिमाग में सी सी टी वी का बिजनेस आया, लेकिन उन दिनों में सी सी टी वी के बारे में बहुत कम लोग जानते थे। तभी parrot dipankar हर एक दुकान में जाके सी सी टी वी दिखाते थे, दुकान मालिक को सी सी टी वी के फ़ायदे बताते थे, लेकिन लोग उनका मजाक उड़ाते थे। लेकिन तब भी parrot dipankar हिम्मत नहीं हारे और वो लोगों को समझाते गए, मेहनत करते गए, स्ट्रगल करते गए और धीरे धीरे parrot dipankar का सी सी टी वी का बिजनेस बहुत ही बड़ा होता गया। उनको सी सी टी वी के काम मिलते गए और और एक दिन ऐसा आया कि उनको गवर्नमेंट के टेंडर भी मिलना शुरू हो गए और जो पैसे वो कमाते थे वो सब पैसे वो बर्ड्स पर ही खर्च करते थे। उन्होंने पैसे कमा के गिरवी रखे हुए अपना सारा गोल्ड वापस भी लाया। उसके बाद धीरे धीरे parrot dipankar का बर्ड्स फार्म बड़ा होता चला गया। उसके बाद parrot dipankar ने अपना यूट्यूब चैनल निकाला और इस यूट्यूब चैनल के माध्यम से वो अपना बर्ड्स रिलेटेड एक्सपीरियंस शेयर करने लगे। बीमार बर्ड की ट्रीटमेंट, बर्ड ब्रीडिंग टिप्स, अपना बर्ड्स फार्म का डेली रूटीन, ऐसा सब वो वीडियो में दिखाने लगे और धीरे धीरे बर्ड्स लवर को parrot dipankar की ये वीडियो अच्छी लगने लगी और parrot dipankar का यूट्यूब चैनल बहुत बड़ा हो गया। parrot dipankar यह सक्सेस से उनके पिता भी खुश हो गए और उन्होंने parrot dipankar को वापस बुलाया और, और अपना बिजनेस संभालने को कहा। parrot dipankar अपने इस सक्सेस का क्रेडिट अपने पिता को ही देते हैं, क्योंकि अगर उनके पिता parrot dipankar को डांटते नहीं तो parrot dipankar घर नहीं छोड़ते और घर नहीं छोड़ते तो इतना सक्सेसफुल कभी नहीं होते। आज parrot dipankar जितना कमाते हैं उतना ही वो चैरिटी का काम भी करते हैं। उन्होंने चैरिटी करने के लिए parrot dipankar चैरिटेबल ट्रस्ट भी खोल रखा है। तो दोस्तों, ये थी parrot dipankar की इंस्पायरिंग कहानी। तो parrot dipankar की इस कहानी से हमें यही सीख मिलती है कि अपने पैशन को कभी छोड़ना नहीं चाहिए, भले वो पैशन कैसा भी हो। parrot dipankar ने भी कभी नहीं सोचा था कि ये बर्ड्स का शौक़ उनका करियर बन जाएगा और आज उनको उनके बर्ड्स के शौक़ के लिए ही जाना जाता है। तो दोस्तों, आपको parrot dipankar की ये कहानी अच्छी लगी हो तो प्लीज़ इस वीडियो को लाइक करिए और इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर भी करिए और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें।